श्री रामकृष्ण देव के उपदेश, वचनामृत, पृष्ठ क्रमांक पाँच सौ पिचासी, परिच्छेद अट्ठासी, कीर्तनानंद में श्री रामकृष्ण। अधर के घर में नरेंद्र आदि भक्तों के संग में। श्री रामकृष्ण अधर के घर के बैठक खाने में भक्तों के साथ बैठे हुए हैं। बैठक खाना दुमंजिले पर है। श्रीयुत नरेंद्र, दोनों भाई मुखर्जी, भवनाथ, मास्टर, चूनीलाल, हाजरा आदि भक्त श्री रामकृष्ण के पास बैठे हैं। दिन के तीन बजे होंगे। आज शनिवार है, 6 सितंबर अठारह भक्तगण प्रणाम कर रहे हैं। मास्टर के प्रणाम करने के बाद श्री रामकृष्ण अधर से पूछते हैं, क्या निताई डॉक्टर ना आएगा? श्रीयुत नरेंद्र गाएँगे, इसके लिए बंदोबस्त हो रहा है। तानपुरा बांधते समय तार टूट गया। श्री रामकृष्ण ने कहा, अरे, यह क्या किया? तब नरेंद्र अपना तबला ठीक करने लगे। श्री रामकृष्ण कहते हैं, अरे तुम तबला ठोक रहे हो, पर मुझे तो ऐसा मालूम होता है, मानो कोई मेरे गाल पर चपत मार रहा हो। कीर्तन के गीत के संबंध में बातचीत हो रही है। नरेंद्र कह रहे हैं, कीर्तन में ताल सम आदि कुछ नहीं है, इसीलिए इतना पॉपुलर है और लोग उसे पसंद करते हैं। श्री रामकृष्ण, यह तो क्या कह रहा है? गाना करुणापूर्ण होता है, इसीलिए लोग इतना चाहते हैं। नरेंद्र गा रहे हैं पहला गीत, हे दीन शरण, तुम्हारा नाम बड़ा ही मधुर है। दूसरा गीत, क्या मेरे दिन व्यर्थ ही चले जाएँगे? हे नाथ, सदा ही आशा पथ पर मेरी दृष्टि लगी हुई है। श्री रामकृष्ण हाजरा से सहास्य। इसने पहली भेंट के समय यही गाना गाया था। नरेंद्र ने और भी दो एक गाने गाए, फिर वैष्णव चरण ने एक गाना गाया। श्री रामकृष्ण, ए वीणा, तू ईश्वर का नाम ले। यह गाना एक बार गाओ। वैष्णव चरण गा रहे हैं, हे वीणा, तू ईश्वर का नाम ले। उनके श्री चरणों को छोड़ तुझे परम तत्व की प्राप्ति न होगी। उनके नाम से पाप और ताप दूर हो जाते हैं। तू हरे कृष्ण हरे कृष्ण कहती जा, उनकी कृपा होगी तो मैं भवसागर में फिर न रह जाऊंगा, न उसके लिए मुझे कोई चिंता होगी। वीणा, एक ही बार उनका नाम ले, नाम के सिवा और दूसरा अवलंब नहीं है।
गोविंद दास कहते हैं, दिन चले जा रहे हैं, सावधान रहना जिससे कि मैं अपार समुद्र में कहीं बह न जाऊं। गाना सुनते ही श्री रामकृष्ण को भावावेश हो गया है। वे उसी आवेश में कहते हैं, आहा, हरे कृष्ण कहो, हरे कृष्ण कहो। यह कहते हुए श्री रामकृष्ण समाधि मग्न हो गए। भक्तगण चारों ओर बैठे हुए श्री रामकृष्ण को देख रहे हैं। कमरा आदमियों से भर गया है। कीर्तनिया उस गाने को समाप्त कर एक दूसरा गाना गाने लगा। श्री गौरांग सुंदर नव नटवर तप्त कांचन काय वहां गा रहा था। श्री रामकृष्ण उठकर खड़े हो गए और नृत्य करने लगे। फिर बैठकर बाहें फैलाकर स्वयं उसके पद गा रहे हैं। गाते ही गाते श्री रामकृष्ण को फिर भावावेश हो गया। सिर झुकाए हुए समाधि लीन हो गए। सामने तकिया पड़ा हुआ है, उस पर सिर झुककर ढुलक गया है। कीर्तनिया फिर गा रहे हैं। हरि नाम के सिवा संसार में और कौन सा धन है? मधाई, मधुर स्वर से तू उनके नाम का कीर्तन कर। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। कीर्तनिया ने एक गाना और गाया। श्री रामकृष्ण प्रेमोन्मत्त हो गए, नृत्य कर रहे हैं। वह अपूर्व नृत्य देखकर नरेंद्र आदि भक्तगण स्थिर न रह सके। सब श्री रामकृष्ण के साथ नृत्य करने लगे। नृत्य करते हुए श्री रामकृष्ण को समाधि हो रही है। उस समय उनकी अंतर्दशा हो गई, जबान बंद हो गई, सर्वांग स्थिर हो गया। भक्तगण उन्हें घेर कर नाच रहे हैं प्रेमोन्मत्त की तरह। कुछ प्राकृत दशा में आते ही श्री रामकृष्ण ने गाना शुरू किया। आज अधर का बैठक खाना श्रीवास का आंगन हो रहा है। हरि नाम की ध्वनि सुनकर आम सड़क पर कितने ही आदमी एकत्र हो गए हैं। भक्तों के साथ बड़ी देर नृत्य करके श्री रामकृष्ण ने आसन ग्रहण किया। भावावेश अब भी है। उसी अवस्था में नरेंद्र से कह रहे हैं, वही गाना गा, माँ मुझे पागल कर दे। श्री रामकृष्ण की आज्ञा पाकर नरेंद्र ने गाया, माँ मुझे पागल कर दे। श्री रामकृष्ण ने एक दूसरा गाना चिदानंद सिंधु नीरे गाने के लिए कहा। नरेंद्र गा रहे हैं, चिदानंद सिंधु में प्रेमानंद की तरंगे उठ रही हैं, वह महाभाव है। उस रस लीला की माधुरी का मैं क्या वर्णन करूं। महायोग में सब कुछ एकाकार हो गया। देश काल की सीमा, भेद अभेद सब दूर हो गए।
अब आनंद में मस्त होकर बाहुओं को उठा, हे मन, उनके नाम का कीर्तन कर। श्री रामकृष्ण नरेंद्र से, और चिदाकाश वाला नहीं, रहे, वह बड़ा लंबा है। अच्छा धीरे धीरे सही। नरेंद्र ने वह गाना भी गाया। श्री रामकृष्ण ने एक और गाना गाने के लिए कहा, उसे भी गाया। श्री रामकृष्ण और भक्तगण जरा विश्राम कर रहे हैं। नरेंद्र ने धीरे धीरे श्री रामकृष्ण के कानों में कहा, आप वह गाना जरा गाइएगा। श्री रामकृष्ण ने कहा, मेरा गला बैठ गया है। कुछ देर बाद उन्होंने पूछा, कौन सा गाना? नरेंद्र, भुवन रंजन रूप। श्री रामकृष्ण ने धीरे धीरे गाकर नरेंद्र को सुना दिया। श्री रामकृष्ण तथा भक्त का जाति विचार। गाना समाप्त हो गया। नरेंद्र, भवनाथ आदि भक्तगण श्री रामकृष्ण से वार्तालाप कर रहे हैं। हँसते हुए कह रहे हैं, हाजरा नाचा था। नरेंद्र, सहास्य, जी हाँ धीरे धीरे। श्री रामकृष्ण, सहास्य, धीरे धीरे। नरेंद्र, सहास्य, उसकी तोंद भी नाचती थी, सब हँसते हैं। शशधर जिस मकान में है, उस मकान में श्री रामकृष्ण के निमंत्रण की बात हो रही है। नरेंद्र, मकान वाला खिलाएगा? श्री रामकृष्ण, सुना है उसका स्वभाव अच्छा नहीं है, लुच्चा है। नरेंद्र, इसीलिए जिस दिन शशधर से आपकी प्रथम भेंट हुई थी, उस दिन उसके छुए हुए ग्लास से आपने पानी नहीं पिया। आपने कैसे पहचाना कि उसका स्वभाव अच्छा नहीं है? श्री रामकृष्ण, सहास्य, हाजरा एक घटना और जानता है। उस देश में, सीहोड़ में, हृदय के घर में वह हुई थी। हाजरा, वह एक वैष्णव है, मेरे साथ आपके दर्शन करने आया था। ज्यों ही आकर बैठा कि आप उसकी ओर पीठ फेर कर बैठ गए। श्री रामकृष्ण, सुना, अपनी मौसी से फंसा था, पीछे से पता चला। नरेंद्र से, पहले तू कहता था ये सब मेरे मन के विकार हैं। नरेंद्र, मैं तब जानता थोड़े ही था, अब तो कई बार देखा, सब मिलते हैं। नरेंद्र के कहने का तात्पर्य यह है कि श्री रामकृष्ण भावावस्था में लोगों का अंतर भी देख लेते हैं। इसी की उन्होंने कितनी ही बार परीक्षा ली है।
श्री रामकृष्ण और भक्तों की सेवा के लिए अधर ने बड़ा इंतज़ाम किया है। उन्होंने भोजन के लिए सबको बुलाया। महेंद्र और प्रियनाथ दोनों मुखर्जी भाइयों से श्री रामकृष्ण कह रहे हैं, क्यों जी, तुम भोजन करने न चलोगे? उन्होंने विनयपूर्वक कहा, जी, हमें अब रहने दीजिए। श्री रामकृष्ण सहास्य, ये लोग सब कुछ करते हैं, बस इतने ही से इन्हें संकोच है। एक औरत के जेठों के नाम हरि और कृष्ण थे, उसे हरि नाम तो कहना ही होगा। इधर हरे कृष्ण कहने से जेठों के नाम आते थे, इसीलिए वह जपती थी, फरे फृष्ट फरे फृष्ट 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 फरे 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 राम फरे राम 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 फरे फरे। अधर जाति के स्वर्ण वणिक थे, इसीलिए कोई कोई ब्राह्मण भक्त उनके यहाँ भोजन करते हुए संकोच करते थे। कुछ दिन बाद जब उन्होंने देखा श्री रामकृष्ण स्वयं भोजन कर रहे हैं, तब उनका वह भाव दूर हो गया। रात के नौ बजे नरेंद्र, भवनाथ आदि भक्तों के साथ आनंद पूर्वक श्री रामकृष्ण ने भोजन किया। अब बैठक खाने में आकर विश्राम कर रहे हैं। फिर दक्षिणेश्वर लौटने का उद्योग होने लगा। कल रविवार है। दक्षिणेश्वर में श्री रामकृष्ण के आनंद के लिए मुखर्जी भ्राताओं ने कीर्तन का बंदोबस्त किया है। श्यामदास कीर्तनिये का गाना होगा। श्यामदास को अपने यहाँ बुलाकर राम ने कीर्तन सीखा था। श्री रामकृष्ण नरेंद्र से कल दक्षिणेश्वर जाने के लिए कह रहे हैं। श्री रामकृष्ण नरेंद्र से, कल जाना अच्छा? नरेंद्र, अच्छा जी, जाने की कोशिश करूंगा। श्री रामकृष्ण, स्नान भोजन वही करना। मास्टर भी जाएंगे अगर कोई अड़चन ना हो। मास्टर से, तुम्हारी बीमारी तो अब अच्छी हो गई है ना? अब पत्ते वाली व्यवस्था तो नहीं है? मास्टर, जी नहीं, मैं भी जाऊंगा। नित्य गोपाल वृंदावन में है। कई दिन हुए चूनीलाल वृंदावन से लौटे हैं। श्री रामकृष्ण उनसे नित्य गोपाल का हाल चाल पूछ रहे हैं। अब दक्षिणेश्वर चलने की तैयारी होने लगी। मास्टर ने भूमिष्ठ हो उनके पाद पद्मों में माथा टेक कर प्रणाम किया। श्री रामकृष्ण ने स्नेहपूर्वक उनसे कहा, तो अब जाओ। नरेंद्र आदि भक्तों से सस्नेह, नरेंद्र, भवनाथ, तुम लोग जाना। नरेंद्र, भवनाथ आदि भक्तों ने भूमिष्ठ हो उन्हें प्रणाम किया। उनके अपूर्व कीर्तनानंद और भक्तों के साथ सुंदर नृत्य की याद करते हुए भक्तगण घर लौटे।
आज भादों की कृष्णा प्रतिपदा चांदनी रात है। श्री रामकृष्ण भवनाथ, हाजरा आदि भक्तों के साथ गाड़ी पर बैठकर दक्षिणेश्वर की ओर जा रहे हैं।